Hello student, welcome to Amresh Vishwakarma classes. आज हम लोग Class 9th में मोशन चैप्टर में ग्राफ का स्टडी करेंगे और ग्राफ से रिलेटेड जो फार्मूलाज हैं उसको हम लोग प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे आज के, आज की वीडियो में कि जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन, ये चीज समझने की कोशिश करेंगे कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मोशन क्या होता है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान दीजिए कि understanding motion with the help of graph is very essential. अगर आपको मोशन को समझना है, हाँ, हमें अगर मोशन को समझना है तो मोशन को अगर बेहतर ढंग से समझना है, बहुत ही आसान तरीके से समझना है, तो इसके लिए हमको ग्राफ का स्टडी करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात यह है कि जब कोई बॉडी, जब कोई ऑब्जेक्ट, जब कोई चीज स्ट्रेट लाइन में सीधी चलती है तो उस मोशन को बोलते हैं लीनियर मोशन, और अगर सीधी नहीं चलती है तो उस मोशन को बोलते हैं non linear, non linear motion. ठीक है, तो हम देखेंगे कि Class 9th की Physics में कौन-कौन से जो इंपॉर्टेंट ग्राफ्स आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट ग्राफ आपको पढ़ने हैं उसको बोलते हैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ। ठीक है, अब ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या है उस चीज को समझिए। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ में क्या होता है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ में टाइम को एक्स एक्सिस पर दिखाते हैं। ये एक्स एक्सिस है, इसको टाइम एक्सिस भी आप कह सकते हैं। ये एक्स एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस या टाइम एक्सिस, एक्स एक्सिस या टाइम एक्सिस। इसलिए यहाँ पर क्यों दिखाते हैं टाइम को, because time क्या है, इंडिपेंडेंट है, टाइम किसी पर डिपेंड नहीं करता है, तो टाइम इंडिपेंडेंट टर्म है, तो इंडिपेंडेंट टर्म को हमेशा एक्स एक्सिस पर दिखाते हैं। ये इसको क्या बोलेंगे, इसको इस ग्राफ के लिए इसको बोलेंगे डिस्टेंस, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट एक्सिस, या इसको वाई एक्सिस। अब इसको यहाँ पर क्यों दिखाया गया, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो डिपेंडेंट है, किसी पर डिपेंड करता है। आप जितनी देर तक चलोगे उतना ही ज्यादा डिस्टेंस आप कवर कर पाओगे, जितने कम समय तक चलोगे उतना ही कम डिस्टेंस, अ, ट्रेवल कर पाओगे। तो डिस्टेंस डिपेंड करता है टाइम पर, तो ये इंडिपेंडेंट है, किसी पर डिपेंड नहीं करता है, इसलिए एक्स एक्सिस। तो गाइस, इसके बाद हम लोग जो सेकेंड है आपका सेकेंड टाइप का जो ग्राफ आपके सिलेबस में पढ़ना है तो वो है आपका, अ, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। ठीक है, अभी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में क्या होगा कि एक्स एक्सिस पर टाइम दिखाएँगे, क्योंकि टाइम इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है, किसी फैक्टर पर डिपेंड नहीं करता है, इसलिए इसको एक्स एक्सिस पर दिखाएँगे। जबकि वाई एक्सिस पर यहाँ पर हम वेलोसिटी को दिखाते हैं या स्पीड को दिखाते हैं। तो ये, अ, इस एक्स एक्सिस पर टाइम, वाई, अ, वाई एक्सिस पर वेलोसिटी या स्पीड को रिप्रेजेंट करना ही कहलाता है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, या इसको speed time graph, speed time ग्राफ भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद जो थर्ड टाइप का हमें ग्राफ पढ़ना है उस ग्राफ को हम लोग कहते हैं एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन टाइम ग्राफ। अब एक्सीलरेशन टाइम ग्राफ में क्या होगा कि एक्स एक्सिस पर टाइम को दिखाया जाएगा, एक्स एक्सिस पर टाइम को दिखाया जाएगा और वाई एक्सिस पर आपको एक्सीलरेशन को दिखाया जाएगा, ठीक है। तो ये तीन तरह के ग्राफ आपके सिलेबस में पढ़ने हैं। तो हम लोगों ने तीनों ग्राफ का इंट्रोडक्शन ले लिया। अभी हम लोग फर्स्ट ग्राफ को यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। सो स्टूडेंट, अभी हम लोग देखेंगे डिस्टेंस टाइम ग्राफ को समझने की कोशिश करेंगे। अब ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या है, इस चीज को ध्यान दीजिए। तो मैंने पहले भी बताया कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में हम लोग एक्स एक्सिस पर टाइम को दिखाते हैं, जबकि यहाँ जो होता है वो या तो डिस्प्लेसमेंट होगा या तो डिस्टेंस होगा, ठीक है। तो ये क्या है, the change in the position of object with time can be represented, can be represented on distance time graph. Distance time graph क्या बताएगा? डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको बताएगा कि किसी खास टाइम पर, किसी खास समय में कोई बॉडी है वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है या कितना वो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल कर रहा है, उसकी पोजीशन में किस तरह से बदलाव हो रहा है, तो उसकी पोजीशन में किस तरह से चेंज आ रहा है, वो बताएगा डिस्टेंस टाइम ग्राफ, राइट। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे information provided by distance time graph. Distance time graph आपको क्या-क्या बता सकता है, इस ग्राफ से आप क्या-क्या निकाल सकते हो, ठीक है, उस चीज को हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहला हम लोग देखते हैं कि हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होता है, जिसको कहीं-कहीं एस टी ग्राफ भी, अ, कहते हैं या एक्स टी ग्राफ भी हम लोग इसको डिनोट करते हैं। तो ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या बताता है, कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन शेयर करता है, देता है। तो सबसे पहला जो इंफॉर्मेशन ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको बताएगा उसको हम लोग बोलते हैं नेचर ऑफ द बॉडी। मतलब डिस्टेंस टाइम ग्राफ ये बताएगा कि बॉडी रेस्ट में है, कि यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, मतलब कैसा मोशन कर रहा है बॉडी, बॉडी के अंदर कौन सा, कौन सी मोशन है, यानी कि नेचर ऑफ बॉडी बताएगा। कौन बताएगा? डिस्टेंस टाइम ग्राफ बताएगा। अब डिस्टेंस टाइम ग्राफ में फिर, फिर से एक बार देख लीजिए, डिस्टेंस टाइम ग्राफ की मदद से आप पता कर सकते हैं कि बॉडी रेस्ट में है, कि बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में है, कि बॉडी नॉन यूनिफॉर्म मोशन है। और यूनिफॉर्म मोशन, नॉन यूनिफॉर्म मोशन को मैंने पहले भी डिफाइन कर दिया है। इसका मतलब होता है इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट। इसका मतलब हो गया इक्वल टाइम में इक्वल, अ, इक्वल टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कोई बॉडी कवर करता है तो नॉन यूनिफॉर्म, अगर इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कवर करेगा तो यूनिफॉर्म मोशन कहलाएगा, राइट। तो ये पहली बात आपको बताएगा कौन, डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है नेचर ऑफ द बॉडी बताएगा। सेकंड जो इंफॉर्मेशन आपको निकलकर सामने आएगी डिस्टेंस टाइम ग्राफ से वो क्या है, pin point the position of a body at, at any instant of time. आप डिस्टेंस टाइम ग्राफ से ये भी पता कर सकते हैं कि किसी खास समय में बॉडी की पोजीशन क्या है, बॉडी कहाँ पर है, कितनी डिस्टेंस पे है, कितनी डिस्प्लेसमेंट पे है, है ना। तो किसी पर्टिकुलर टाइम में, किसी क्षण है ना, किसी भी समय पर बॉडी की पोजीशन क्या होती है, बॉडी की पोजीशन क्या होती है, हम उसको भी कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of distance time graph. तो ये दूसरी बात निकलकर सामने आ रही है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको ये भी इंफॉर्मेशन देती है। इसके बाद जो है थर्ड जो इंफॉर्मेशन हमें मिलता है डिस्टेंस टाइम ग्राफ से, वो है जो थर्ड आपको इंफॉर्मेशन निकल के सामने आएगी डिस्टेंस टाइम ग्राफ से। तो आप देखिएगा कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है वो तीसरी बात क्या बताती है? तीसरी बात ये बताती है कि स्पीड ऑफ बॉडी, स्पीड या वेलोसिटी, स्पीड या वेलोसिटी ऑफ ए बॉडी, किसी बॉडी की स्पीड पता करना है तो आप डिस्टेंस टाइम ग्राफ से पता कर सकते हैं, या स्पीड या वेलोसिटी पता करनी है तो आप पता, पता कर सकते हैं, ठीक है ना। कैसे पता करेंगे? तो जो ग्राफ का जो स्लोप होगा ना, अभी आगे हम लोग बात करेंगे, स्लोप होगा, स्लोप ही आपको बताएगा वेलोसिटी और स्पीड ऑफ the body. यानी कि तीन चीजें निकल कर सामने आई, नेचर ऑफ the body, फिर बॉडी की पोजीशन बता सकते हैं किसी पर्टिकुलर टाइम पर, और बॉडी की स्पीड या वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। और ये सारी चीजें कौन से ग्राफ आपको बताएगा? ये सारी चीजें जो है ना डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको बताएगा। अब ये हम लोग देखते हैं स्टूडेंट कि when an object is moving with uniform velocity, uniform velocity या यूनिफॉर्म स्पीड, जब कोई बॉडी यूनिफॉर्म स्पीड से यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है, ठीक है, तो उसका distance graph, distance time graph हमेशा क्या होगा? देखिए यूनिफॉर्म मोशन के लिए, यूनिफॉर्म मोशन के लिए ग्राफ हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है, ग्राफ हमेशा स्ट्रेट लाइन होगा। ये ओरिजिन कहलाता है, इसको बोलते हैं ओरिजिन, हिंदी में इसको बोलते हैं मूल बिंदु, मूल बिंदु। अब इस ग्राफ को गौर से देखेंगे तो यहाँ मैंने आपको बताया कि जब भी यूनिफॉर्म वेलोसिटी या यूनिफॉर्म स्पीड की ग्राफ जो होती है वो हमेशा बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होती है और वो ओरिजिन से पास करती हुई जाती है। इसको ओरिजिन बोलेंगे, इसको हिंदी में मूल बिंदु बोलते हैं। तो आप देखेंगे कि इसका मतलब क्या हुआ, इस ग्राफ का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि, कि इसका मतलब ये हुआ कि डिस्टेंस जो होता है ना, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टाइम का। मतलब अगर हम एक्स, एक्स हमारा डिस्टेंस है या डिस्प्लेसमेंट है तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम, ये हमारा टाइम हुआ। मतलब, मतलब ऐसा ग्राफ का मतलब ये हुआ, ऐसी ग्राफ जब भी मिलेगी इसका मतलब हुआ कि जो चेंज, जितना टाइम में आप चेंज करेंगे, टाइम में जिस तरह से चेंज आएगा उसी तरह से चेंज आपका डिस्टेंस में आएगा या डिस्प्लेसमेंट में आएगा, ठीक है। अगर हम टाइम को, टाइम बढ़ रहा है तो डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ेगा या डिस्टेंस भी बढ़ेगा अकॉर्डिंग टू this graph. अगर टाइम कम हो रहा है, टाइम में कमी आ रही है तो उसी तरह से डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में कमी आ रही है। तो उसी लिए मैंने बोला कि जो डिस्टेंस होता है, यानी कि डिस्टेंस या, या डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो distance displacement directly proportional time, मतलब अगर हम इसको बढ़ाएँगे तो ये दोनों भी आपस में बढ़ेगा, ये घटेगा तो ये भी घटेगा, तो इस ग्राफ का मतलब ये हुआ, ठीक है। तो स्टूडेंट अभी हम लोग देखेंगे कि इस ग्राफ का एप्लीकेशन देखेंगे, एक्सटी ग्राफ यानी कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, इसको आप बोल सकते हैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ या डिस्प्लेसमेंट, ये डिस्टेंस टाइम ग्राफ हो गया, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है ना, भी आप कह सकते हैं। क्या है यूज इसका, इस ग्राफ का? तो मैंने तो पहले बता दिया कि इस ग्राफ का जब हम इसके हम लोग बात कर रहे थे कि तीन तरह की इंफॉर्मेशन देता है, इस ग्राफ की मदद से आप, आप स्पीड पता कर सकते हो, आप, आप वेलोसिटी पता कर सकते हो, ठीक है ना। तो वो इस ग्राफ की खासियत है। तो आइए हम आगे इसमें बढ़ते हैं और इसके बारे में हम लोग कुछ देखते हैं अभी। तो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ या डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है, इसमें आप देखेंगे कि इसमें तीन केस हम लोग लेकर स्टडीज का करेंगे। सबसे पहला केस अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला केस जो है, सबसे पहला केस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं केस नंबर वन। और पहला केस में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, ये देखेंगे कि हमारे पास कोई पार्टिकल है, पार्टिकल यानी कि कोई बॉडी है, कोई ऑब्जेक्ट है, वो रेस्ट में है, वो रेस्ट में है। तो रेस्ट में कहने का मतलब है कि रेस्ट में है तो उसका डिस्प्लेसमेंट जो है टाइम के साथ नहीं चेंज होगा, ठीक है। तो ग्राफ देखिए, अगर कोई बॉडी रेस्ट में होता है तो उसका ग्राफ भी स्ट्रेट लाइन होता है, बट वो स्ट्रेट लाइन होता है और लेकिन वो पैरेलल होता है किसके, ये जो टाइम एक्सिस है ना, इसके ये पैरेलल होता है। कब? ये तभी पैरेलल होगा जब आपका बॉडी यानी कि कोई पार्टिकल यानी कि कोई ऑब्जेक्ट क्या हो, रेस्ट में हो, यानी कि वो मूव नहीं कर रहा हो तब। अब इस ग्राफ को समझने की कोशिश कीजिए। जैसे मैं ये, ये टाइम एक्सिस है तो मैंने यहाँ पर टाइम को रिप्रेजेंट कर दिया one second, two second, three second, four second, और ये डिस्टेंस एक्सिस है तो मैंने यहाँ मान लिया कि शुरू में यहाँ ए पर कोई बॉडी है और वो, अ, फाइव मीटर ये मान लिया मैंने। अब देखिए वन सेकेंड में हम क्या देखते हैं कि बॉडी की पोजीशन क्या है, पाँच मीटर पर खड़ा है। दो सेकेंड में भी क्या है, बॉडी की पोजीशन सेम पाँच मीटर पर खड़ा है। तीन सेकेंड में बॉडी की पोजीशन क्या है, पाँच सेकेंड पर ही खड़ा है। और चार सेकेंड में बॉडी की पोजीशन क्या है, पाँच सेकंड पर खड़ा है। यानी कि टाइम तो चेंज हो रहा है बट बॉडी जिस पोजीशन पर शुरू में था, इनिशियली था, अभी उसी पोजीशन पर, यानी कि हम इसको बोलेंगे कि बॉडी रेस्ट में है। वन सेकेंड में भी देखते हैं कि बॉडी पाँच मीटर पर ही खड़ा है, दो सेकेंड में भी पाँच मीटर पर खड़ा है, तीन सेकंड में भी पाँच मीटर पर खड़ा और चार सेकंड में भी पाँच मीटर पर खड़ा, यानी कि ये जो ग्राफ बता रहा है कि बॉडी रेस्ट में है, विथ टाइम चेंज हो रहा है बट बॉडी की पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, यानी कि पाँच मीटर शुरू शुरू में था तो आने वाले समय पर ही वो पाँच मीटर ही है, यानी कि बॉडी क्या है, रेस्ट में है। तो ये किसका ग्राफ हो गया, जब बॉडी रेस्ट में होती है तो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ ऐसे दिखाते हैं, ठीक है, और वो स्ट्रेट लाइन होगा, स्ट्रेट लाइन होगा और टाइम एक्सिस के पैरेलल होगा। सो गाइज, आज की क्लास में हम लोग इतने सीखेंगे, इसके बाद वाले केस और दूसरे टाइप के जो ग्राफ है उसको हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे। I hope सारी चीजें आपको समझ में आई होगी। So thank you for your support and you keep watching.